आज हम लोग कवर करेंगे 12th class history के model paper जो आज हम लोग model set यानी 2 को cover up करने वाले इससे पहले हम लोग 1 cover up कर चुकी है कि आपको किस परकार का question आने वाले आपके exam में और आपको यहाँ सभी NCERT question को cover up किया जाएगा जो आपके exam में NCERT question ही पूछे जाते हैं और यह new pattern पर आदारी सभी question आपको देखने को मिलेंगे तो चले DS20 हम लोग यानी शुरू करते हैं जैसे कि आपके screen पर first question आ गया और आप लोग देख पाड़े हैं किसे क्या कहला था कि सिंदू गाटी सभेता की खोच किस ने की थी एक्चुली यह question थोड़ा सा भाय मिस्टेक हो गया है यहां आपको लिखना था कि मोहन जोदर की यानी खोच किस ने किया था तो आपके सामने चार ओप्सन दिया हुए राखलदास बनर जी काली दास वान भट वान वसू मती तो DS20 आप यहां पूछा ज हाहता की खोच की कोश की बोलते हैं साणी किया था क्योंकि वह जो हरपा संवेता कोही सिंदूंगाटी संवेता भी का जाता है ठीक है जिसए आप लोगे को मालूम होगा महन जोडर कि खोच कब हुए थी 1922 में 1921 में 1924 में तो इसक difference राइड प्कुले हो जाएगा Cindy Gatiar भोज किया गया था तो यह इंसोगाइश में अगर पूछा जायती सविता की खोज तो 1921 में किया गया था यह कोशन आप लोगों को जी से करेंडू सिंदु गाटी सवेता को ही मतलब हरपा सवेता का जाता है जैसे आपको पता होगा ठीक है जैसे आपके स्क्रीम पर आ चुक आप लोग कमेंट सेक्षन बताएगा इसका राइट आंसर के बात कर लें तो तिर्भुजाकार विल भी तराइट आंसर हो जाएगा पूस्टन आपके स्क्रीन पर आ चुका है सिंदु सबेता से संबंदित अस्तल रोपर का उत्खनन कराया था किसने क्या था रोपर का जो अस सिविल वितर राइट रही टांसर हो जाएगा वाट डी सर्मा याँरी टारइट राइट रहाएगा रण्द रहेचत या कथन किसका था इसका राइट आंसर अगर आपको बता है तो फटाबर आपको प्रॉट्स अप्यांट अगर अपको पता है तो फटाबर आपको पांच प्रदिश में इस्तित है तो बोगातर या हुलाश या आपका सुरॉप खोला या संगोल डिस्ट्ट्ट्ट इसक्स नमर कोश्टन का राइट आनसर के अगर बात कर लें हम लोग छिक्स नमर कोश्टन का तो इसका option no.A right answer हो जाएगा यह भोगात तर ठीक राइट आनसर हो जाएगा मोहन जोदुन अगर बसा हुआ था किसमें 20 km के घिराओं में या 15 km के घिराओं में या 10 km के घिराओं में या आपका 5 km के घिराओं में तो डिया स्क्रीन कोस्ता नमर 7 का आपको राइट आंसर बताना है तो, question number 8 की एकर हम लोग बात के लए हरपा किस नदी की, मतलब किस नदी पर उजतिता तो, question number 8 क का जो right answer हो जाएगा, तो option number A right answer हो जाएगा, राभी will be the right answer हो जाएगा, हरपा स मेता में अनेक नगरों का पता चला, इसमें कितने को नगर की संघ्या दी गयी थी, पांस को दिया गया था छे को या साथ को या आठ को या नगर का जो नाम दिया गया था जैसे मोहन जुद्रो रो पर लो था ये सब तो नाम जो दिया गया था तो वो कितने संग्या दिया दया कितने नगर का तो नौ नमर कोशन का अगर हम लोग राइट आंसर के बात कर ले त तो आपसन नमर B यानि 6 इसका नाम दिया गया था ठीक है चलिए आगे देखते हैं लोग फिर आपके स्क्रीन पे आ चुका है मोहन जुद्रों की सबसे बड़ी इमारत निर्ट में से कौन है असनानागर था अन्नागर था इंटे बनाने का सभाहवान या इन में से कोई नहीं तो मोहन जो की सबसे बड़ी इमारत जीत हुआ तो क्या था अन्नागर था और असनानागर भी था आपको पता ही होगा सबसे बड़ा थो अन्नागर था लेकिन असनानागर भी आता है तो इसके राइट अपसन नमर B पहले अन्नागर हो जाएगा उसके बाद असनानागर हो था यह एक अनुपात दो अनुपात यह चार अनुपात यह चीन पाथ यह तब राइट आंसर जाएगा चलिए अपके कोश्चन आपके स्क्रीन कशुका है जैसे आप लोग वेक पार हैं क्या करता है सिंदू सभेता निमलिकित में से किसे नाम से जाना जाता है तो पहला है का अबने पास नंबर का इसका का से यूग से सब्सक्राइब कर दो पता का से जाना जाता था उपसिन नमर ए विल भी दा राइट अंशर हो जाएगा चलिए सेंधव निवासियों का पिरिय पसु यादी निवल चाल तो यानि वहां के लोग जो थे तो वहां यानि क्या सबसे ज ठीक है, option number C will be the right answer हो जाएगा, सेंधब संस्कीर्थी के अंतरगत, अधिसंक्यक मोहरे प्राप्तविती निमलिकित में से, यह मोहरे किस चीज से निर्मित है, शौरने से, लोहा से, तामबा से, सेल खरी से, तो question number 14 का आपको right answer बताना है, question number 14 का अगर right answer के बात कर लें तो D, इ स्क्रीन पर आ चुगा, 50 number question, सिंदु गाटी के निवासियो को किस धातु का ज्यान नहीं था, सोना का नहीं था, चांदी का नहीं था, लोहा का, तामबा का, तो यह किस धातु का उसे ज्यान नहीं था, इसका D, इसकी जैसे का पता होगा, आपनों को, यानि लोहा का ज्यान सिंदु देपता हो, मैं से कौन सेंदप सवेता का परमुग देपता था, पहला गनेश दिया होगा, सिव दिया होगा, विसनु दिया होगा, वरुन दिया होगा, तो 17 number question देखना है, और इसका right answer आप लोगों को बताना है, तो इसका right answer के अगर बात कर लें, तो option number B right answer हो जा answer हो जाएगा, मोहन जुदर, ठीक है, जिसका कोज 1922 में, राखलदाज मनरजी के द्वारा किया गया था, 90 number question देखिएगा, आप लोगों क्या कर लाता है, कि सभेता, उन्हें होगा, सभेता का परसासन यह था, कैसा था, हरपा मनल कैसा था, हरपा सभेता का परसासन कैसा था राशतन था, लौकतन था, नगरपाली का जैसा था, गंतन था, तो राइट आंसर के अगर बात कर लें हम लोग 19 नमर सभाल का, तो राइट आंसर आपको पता ही होगा, कि नगरपाली के जैसा था, परसासन था, तो नगरपाली का जैसा था, आपसान नमर C, राइट आंसर ह हो जाएगा चाहिए कोशन देखिए आपके स्क्रेंट पर आ चुका है सिंदुस अभेता में निर्थ करती वी लड़की की मूर्ती कहां से मिली थी लोथल से मिली थी अरपा या मांड़ा से तो डियस ट्वेंटी नमर कोशन का राइट आंसर आपको बताना है ट्वेंटी नमर और तो डियस ट्वेंटी नमर कोशन का आपको बताना है ट्वेंटी नमर कोशन के अगर हम लोग बात कर लेता है क्या आपको राइट आंसर क्या हो जायाएगा 6 ट्स डूकर 7 वी थी वी लचे और 280 क्या पूछा जाता है तो आप लोगों को पता होगा अर्थ वेद, यजुरुवेद, समवेद, और आपका और कौन एक है, वो बताएगा, आपका 24 नमर कोशन बताएगा, पुरानों की संख्या कितनी है, 16, 18, 22, 28, तो रइट जली बताएगा, पुरानों की संख्या कितनी है, तो 16, 18, 22, 28, 22, 28, रहा है, विल भी दा राइट आंसर हो जाएगा, पुरान की संख्या भारा रहा है, ठीक है, रिगवेद की रचना कभूही थी, 800, 22, 26, 220, 22, 220, 22, był एक हजार इस्वी पूर्वे, 15, 20, 22, 22, पूर्वे, 15, 21, 22, पूर्वे की बीच हुई थी, ठीक है, तो आपकोन नमर, दी राइट डांसर हो जाएगा 25 नमर कोसं के अगर हम लोग बात कर लें ठीक है इसका राइट डांसर हो जाएगा सुरी यह चीज और यहां देखेगा रिगवेद का यह भी दिया वारता कहीं कि देखेगा 1202 से 708ea 110 p.5 रहता है तो विश्णू के 10 अवतार की नमर की संबने है इसमर्थी क荐ा चाहिए हम लोग तो ऑपसें नमर यह राइट आंसर ओसाएगा याइन हिंदू-ध्रमिक सभीध के से ठीक है चले कोशनने कि देखते है निवल में से दो सारवधीक लौक फिरी है इसमर्थि है कौन की यह मनसल टीक है और यह गहां वल्जिए समर्थी यह आपका नारा इसमर्थी और यह का प्रस र्य समर्थी और हनू मार इसमर्थी यह मनुस्मर्थी के कितने परकार के विहा का उल्ले किया गया है नि मनुस्मर्थी में जो विहा का उल्ले किया गया था हो कितने परकार का चार परकार का छे परकार का आट परकार का नौ परकार का तो डिये स्ट्रेंड उन्टीस नमर सवाल का राइट आंसर के अगर बात कर ले म प्रकार का यानि आठ परकार विहा का उल्ले किया गया था option number C विल्विद राइट डांसर हो जाएगा रिगवेद काली इन लोग किसका पूजा करते थे विश्नु का करते थे परकिर्ति का करते थे लक्षमी का या सिप का तो 30 नमर सवाल का राइट डांसर बताना है 30 के अगर बात कर ले तो इसका राइट डांसर क्या हो जाएगा option number B विल्विद राइट डांसर हो जाएगा यानि परकिर्ति विल्विद राइट डांसर हो जाएगा 31 का विल्कुल आपका option number A विल्विद राइट डांसर हो जाएगा बहाव इसनों महस ठीक है जनपत सब्द का अर्थ क्या होता है साब्दिकर जहां लोग अपना घर बनाते हैं जहां लोग मविसी रखते हैं यह और भी दोनों या इन में से कोई नहीं तो 32 नमर सवाल के अगर बात के लिए इसका right answer क्या हो जाएगा option number A right answer हो जाएगा जहां लोग अपना घर बनाते हैं ठीक है तकसिला विसी देले कहा इस्तित है पाकिस्तान में इस्तित है बांगला देश में या आपका भारत या वर्मा तो 33 नमर सवाल का बताना है मेरे 33 का अगर बात कर लिए इसका right option की अगर तो Pakistan will be the right answer हो जाएगा ठीक है तकसिला विसी देले कहा प्रिस्तित है नहीं पाकिस्तान पे ठीक है चले देखिएगा फायान किसके सासन का आल में भारत आया था समंद्र गुप्त के राम गुप्त, चंद्र गुप्त दो, असकंद्र गुप्त का तो right answer की अगर 34 नमर सवाल का बताना है 34 की अगर बात कर लिए इसका right answer option number C हो जाएगा चंद्र गुप्त दो, ठीक है अठानव इस्वी में, तो डिया स्ट्रेंट का जो राज रोहन हुआ था 36 नमर सवाल की अगर बात कर लिए हम लोग तो option number B हो जाएगा या ठातर इस्वी में हो जाएगा अंबा अमबाली का किसकी पतनी थी चित्रांगंद या आपका विचित्र विरिये या आपका पांडू या दुरियोधन तो डिया स्ट्रें 37 के अगर बात कर ले हम लोग तो 37 का right answer option number B right answer हो जाएगा या विचित्र विरिये will be the right answer हो जाएगा महिड सभ्यास दोरा उत्पन संतान थी पांडू था या दृरास था या विदूर या या ये सभी तो 38 का right answer के अगर हम लोग बात कर ले 38 का option number D right answer हो जाएगा या ये सभी will be the right answer हो जाएगा गटो चक किसका पुतर था ये दूरियोधन या आपका भीम हो जाएगा अर्श या आपका गंदर्व या आपका राक्षस या देव तो डिया सभी नवर सभाल के अगर बात कर लें हम लोग right answer की तो right answer आपका option number B right answer हो जाएगा गंदर्व will be the right answer हो जाएगा ठीक है 10 दिन तक, 12 दिन तक, 18 दिन तक या 20 दिन तक तो महाबरत का युद कुरुचेतर के मेदान में जो चला था वो 18 दिन तक चला था इसका right answer option number C right answer हो जाएगा महाबरत के किस परवे हैं वरण नवैस्ता का उलेक मिलता है आदी परवे में, 20 में परवे में या आपका शांती परवे हैं इन मेसेज सभी में तो 43 का बताना आप लोग फटाबर comment section बताएगा इसका right answer के अगर बात के लिए हम लोग पराकीर्त या हिंदी तो ज्रिये स्का right answer के लिए इसका right answer के बात के लिए हम लोग तो right answer option number D right answer हो जाएगा या यह सभी will be the right answer हो जाएगा निमें से कौन सा नगर पांडो दौरा बनाया गया माना जाता है हस्तिनापूर या आपका इंदरपरस्त या आपका कोशामभी या आपका या स्त्रावस्ती तो right answer बता है यह 47 का आपको बताना है 47 नमर सवाल का अगर बात कर ले हम लोग तो क्या हो जाएगा इसका right answer आपका option number A will be the right answer हो जाएगा जली था या अर्थवा था ठीक है महावार्त के रचना के अगर बात कर लें महावार्त का तो महीर से वेद्व्यास था option number B right answer हो जाएगा ठीक है चलिए और अगर हमें उम्हें करता हो का आज का वीडियिया आपको काफी पसंद आया अगर पसंद आया अगर आप लुकर इस परकार का वीडियो चाहते हैं तो फटा बड़ा अपनो आई दीजे कोशा था अच्छे से अगर बोट एक्जाम की तेयरी और चैनल को आप बेले जाइन जा बारत